Hello students, welcome to GEOMETRY DEFENCE ACADEMY। तो भाई RMS CET का बच्चों एग्जाम हो चुका है, तो मैं आपके सामने बेहद इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आया हूं। किन प्रश्नों पर मिलेंगे सभी बच्चों को बोनस मार्क्स, क्यों इंपॉर्टेंट है वीडियो। मान के चलो कोई बच्चा दो चार नंबर से इधर उधर हो रहे हैं उसके, ठीक, तो यहाँ पे उसको क्लियरिटी रहे कि भाई ये वीडियो उसके लिए काम की है। बोनस मार्क्स मिलने का तरीका बहुत ही इसमें अजीब होता है, मुश्किल होता है, लेकिन मिल जाते हैं, ठीक है। ये मैं फाइनली आंसर दे रहा हूँ, मिल जाते हैं, उसका प्रोसेस लंबा होता है बट मिल जाते हैं। एक बात ये हो गई। दूसरा, किन बच्चों के इनकी आवश्यकता पड़ेगी। कोई बच्चा मान के चलो चालीस नंबर से फेल हो रहा है, ठीक है, तो फिर उसको कोई बोनस मार्क्स की आवश्यकता नहीं ना, उसमें टाइम वेस्ट करना, नेक्स्ट ईयर की तैयारी पे लग जाना। एक बात हो गई। कोई बच्चा मान के चलिए दो चार नंबर से इधर उधर है, तो फिर उसके लिए ये गेम चेंजर साबित हो जाएंगे, उसके लिए इंपॉर्टेंट है ये वीडियो। एक एक क्वेश्चन कक्षा छः आप अपने अपने सेट में देख लेना। मैं वो क्वेश्चन लिया लेके आ गया जिन पे कहीं ना कहीं संदेह है, जो शक के घेरे में है या गलत है, है ऐसे क्वेश्चंस। हालांकि इस बात में मैं RMS की तारीफ करूंगा, सीईटी जो इनके एडमिनिस्ट्रेटर है उनकी तारीफ करूंगा कि इस बार एरर बहुत कम है, क्वेश्चंस का, क्वेश्चंस को काफी हद तक सही रखा गया है, ये उन्होंने अच्छा प्रयास किया है, ठीक। और, अ, बार बार, अ, बार बार एक र्यूमर चली हुई है, उसको भी आपको ध्यान है। कट ऑफ बहुत ऊपर जाए, कहीं कट ऑफ ऊपर नहीं जाने वाली, जो लास्ट ईयर थी वही कट ऑफ रहेगी, तो ऐसी र्यूमर से बचिए। हाँ, बस एक बात जरूर होगी कि जिसके बच्चे ने पेरेंट्स को बता दिया मेरे एक सौ चालीस आ रहे हैं, कट ऑफ तो वहीं आएगी, बस ये र्यूमर है, ये कोरा गप है, इस गप सबसे बचना है, क्योंकि बच्चा तो देखो बच्चे को पता भी नहीं, उसको तो पता ही नहीं, तो इसमें थोड़ी दिक्कत आएगी। बाकी कट ऑफ वही जाएगी जो हमारी ऑफिशियल कट ऑफ चल रही है, और सारी आरटीआई बेस कट ऑफ है, सारी क्या है आरटीआई बेस कट ऑफ है, ऐसा नहीं है कि हवाई हवाई है सारी। तीन साल के पिछले आरटीआई के रिकॉर्ड हैं, सारी चीजें हैं, ऑफिशियल कट ऑफ है मतलब सारे, तो आप उसको वैसे भी शक नहीं कर सकते, ठीक है। चलिए अभी आज के बाद देखते हैं बोनस नंबर। बोनस मतलब जिन क्वेश्चंस को बाद में चैलेंज किया जाता है एक प्रोसेस के थ्रू, वो देखते हैं कौन कौन से क्वेश्चन है। ये सेट है RMS CET का set, set A, set A से मैंने प्रश्न उठाए हैं, तो आप वहां पे देख लेना क्या चीजें। बहुत सारे पेरेंट्स को यही नहीं पता कि ये इंग्लिश क्वालिफाई है, अकेडमीज में भेज रखे हैं, पता नहीं या तो पैसे एक्स्ट्रा हैं या टाइम है या क्या उनका, या, या उनका अनजाने में बेवकूफ बना है, ठीक। जिस बच्चे को, जिस पेरेंट्स को अभी भी, जिसकी डेट ऑफ बर्थ एक अप्रैल दो हज़ार तेरह के बाद की है, अभी भी अगर उसको लगता है कि हाँ भाई मुझे अपने बच्चे का मिलिट्री स्कूल में सिलेक्शन लेना है, तो वो कंफर्म सिलेक्शन ले सकता है। हम डंके की चोट पर सिलेक्शन देंगे। मिलिट्री स्कूल सबसे कम पैसे, मिलिट्री स्कूल क्यों फायदेमंद है? मिलिट्री स्कूल में स्कॉलरशिप अगर मैं मिला लूं तो जीरो रुपए लगते हैं पढ़ाई के। मैं वो भी बताऊंगा कि मिलिट्री स्कूल की फीस पता है कितनी है? जीरो रुपए है, वो भी स्कॉलरशिप भी स्कॉलरशिप लेने के बाद। नहीं तो सारी पढ़ाई पचास हजार रुपये हो जाती है, साल की पचास हजार रुपये। ये पता होना चाहिए पेरेंट्स को, ये बात भी नहीं पता है। चलिए मैं बात करता हूँ सबसे पहले जनरल नॉलेज। जनरल नॉलेज की अगर मैं बात करूं तो ये क्वेश्चन बहुत सारे पेरेंट्स ने, मतलब कुल मिला के मैं इसमें देखो बात बताता हूँ क्वेश्चन क्या पूछा गया। Name the largest river in the world.
तो बहुत सारे बच्चों ने नील नदी को मार्क कर दिया और नील नदी आंसर की में निकल के आ रहा है लगातार सब, लेकिन इसका आंसर क्या होना चाहिए, अमेजन होना चाहिए। अब, अब यहां पे एक संशय आ गया। देखिए मेरे एक्सपीरियंस में, मैं अपनी पर्सनली बात करूं, जो मैंने इसको पूरा देखा और इनके जो एटलस वगैरह पे जाके देखा और भी जो अच्छी अच्छी किताबें हैं उन पे जाके देखा, गूगल पे तो नहीं देखा, गूगल पे तो सबसे पहले वो अंदर डिटेलिंग में जाके देखा, ठीक है, क्लियर। तो मेरे सामने भी आंसर निकल के आता अमेजन, इसका आंसर है एक्चुअली में अमेजन। अब, अब सीईटी का जो एडमिनिस्ट्रेटर है उसने क्या ये या क्या ये क्वेश्चन इसको मान के तैयार किया है, क्योंकि भाई देखो उन्होंने तैयार कर दिया name the largest river in the world, हो सकता है उसने लार्जेस्ट रिवर दे दिया, टाइप, टाइप वाले ने लॉन्गेस्ट की जगह लार्जेस्ट कर दिया टाइप, ठीक है। तो ये डिपेंड करेगा उस पर। तो जिस बच्चे ने अमेजॉन मार्क किया उसको तो पक्का मिलना ही है, और इसका अभी मैं कह नहीं सकता उसको मिलेगा नहीं मिलेगा, लेकिन इसका आंसर है ये। एक बात तो क्लियर हो गई है, पॉइंट नंबर वन, ठीक है, पॉइंट नंबर वन हो गया क्लियर। चलिए आगे चलते हैं। दूसरा यहां आते हैं, विश्व की सबसे बड़ी सभ्यता कौन सी है। देखो ये एक्चुअली चाइना सिविलाइजेशन, चीन सभ्यता, ये देखो ये तो सबसे पुरानी है, पहली बात तो ये, ये तो सबसे पुरानी है, तो इसको तो हटा लेना आप। दूसरा एक आनी थी मंगोल की सभ्यता, मंगोल, इन्होंने वो ऑप्शन में ही नहीं दिया है। अब इन्होंने मंगोलिया, मंगोल मतलब मंगोलिया जो भी है चाइना के पास लेके उन्होंने चाइनीज सिविलाइजेशन, मुझे ये आंसर कहीं ना कहीं डाइसी लगता है जो सारी दिखता है, लेकिन इसका कोई आंसर पता नहीं है इसका एक्चुअली है क्या। मेरे हिसाब से भाई उसने कौन सी मानी है ये देखना पड़ेगा, बट, बट कुल मिला के वो आंसर की ऑफिशियल पता चलेगी आने पे, लेकिन ऐसा कोई क्लियर नहीं दिखता सबसे लार्जेस्ट कौन सी है। भाई लार्ज-, सबसे लार्जेस्ट तो क्या होती है कि बदलती भी रहती है, जैसे राखी गढ़ी है, राखी गढ़ी इंडस वैली सिविलाइजेशन की सबसे बड़ी साइट मिली है हरियाणा में, तो ऐसे में ये भी चेक करना पड़ेगा कि ये क्या है। तो यहाँ ये क्वेश्चन डाइसी है, तो इसमें मुझे लगता है सबको मार्क्स अलॉट हो जाने चाहिए। ये क्वेश्चन कहीं ना कहीं डाइसी है। चलिए ये क्वेश्चन देखिए भाई, उसेन बोल्ट कौन है? अब इसको आप टाइपिंग एरर कहोगे, हमें क्या लेना इस बात से, टाइपिंग एरर से क्या मतलब हो गया। अगर चलो हिंदी में, हिंदी में बताया था उन्होंने, इन, इन्होंने ये, ये, ये ऐसा बोलते हैं कि, कि ये ऐसा बोलते हैं कि अगर इंग्लिश में, हाँ, हिंदी में गलती है लेकिन इंग्लिश का मान्य होगा, इंग्लिश में भी तो गलत है। हुसैन बोल्ट, अब बच्चा सोचता है कि यार हुसैन बोल्ट तो ठीक है, हुसैन बोल्ट तो है जमेगा, क्या बचता उसका भाई आ गया कोई, ठीक, ये पता कहाँ का है, क्या पता इसके पास ये यूएसए का है। तो बहुत सारे बच्चों को इसका आंसर पता होगा, लेकिन उन्होंने इसको हुसैन बोल्ट से कंफ्यूज हो गए और उन्होंने इसको किसी ने यूएसए, किसी ने रशिया, बहुत सारे अलग अलग मार्क कर दिया। तो यहाँ पे बच्चों को नंबर मिलना चाहिए। कोरी कोरी गलती है, वो हुसैन बोल्ट कुछ नहीं, हुसैन बोल्ट होना चाहिए था, ठीक है, ये गलत। यहाँ पे आइए, आ, यहाँ पे तो मैं देखो, यहाँ पे तो मैं बस इनकी टाइपिंग एरर को, यहाँ क्वेश्चन कुछ गलत नहीं है, सब ठीक है, ये सब कुछ ओके। देखो यहाँ पे देखो ये छत्तीस बटे ये इसका, इसका ऑप्शन कहाँ गया, ठीक है, छत्तीस बटे तीन। अब हालांकि इसमें कोई दिक्कत नहीं, हिंदी में टाइप करना था, हिंदी वाला इनका पोर्शन छूट गया, इनका तरीका गलत है, इसमें, इसमें किसी को नंबर नहीं मिलेगा। बस मैंने एक आपको झलक दिखाई है किस तरह से मिस्टेक इस टाइपिंग में हो जाती है। ये, ये क्वेश्चन मैं क्यों लेके आया, क्योंकि ये क्वेश्चन है आउट ऑफ सिलेबस।
आउट ऑफ सिलेबस। ये नाइन्थ का टॉपिक है। अब क्या कर रहे हैं, देखो नाइन्थ तक भी जा रहे हैं, जो कह रहे हैं ना कि आसान है आसान है आसान है, ये तो किसी से भी नहीं हुआ भाई। हालांकि हमारे, हमारे अकेडमी के तीन बच्चों के पचास में से पचास हैं, हम वो भी कर देंगे, क्योंकि हम लोग थोड़ा बीस परसेंट तीस परसेंट ऊपर कराते हैं तैयारी, हमें पता रहता है कि दो चार क्वेश्चन ऐसे होते हैं आउट ऑफ सिलेबस भी आ जाते हैं। तो ये क्वेश्चन आउट ऑफ सिलेबस है, ठीक। तो इसमें जो बच्चे का तुक्का लग गया, ठीक है, अदरवाइज नोट। हमारे बच्चे ने देखो तरीके से सोल्व किया होगा, ये सही निकाला होगा आंसर। यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन में गलती, इस क्वेश्चन में भी नंबर मिल जाने चाहिए। क्यों? सेंटीमीटर में क्या लिखा है, find the length of rectangular playground in centimetre, ठीक, क्लियर। जिसका क्षेत्रफल कितना है वर्ग मीटर में दे रखा है सात सौ, चौड़ाई कितनी है पच्चीस, लंबाई को मैंने एल मान लिया पचास आठ, ये तो मीटर आया है, लेंथ कितनी है अट्ठाईस मीटर, लेकिन सेंटीमीटर में कितनी हो जाएगी भैया, अट्ठाईस सौ आएगी सेंटीमीटर में, तो ये तो ऑप्शन में ही नहीं है अट्ठाईस सौ, तो इसका आंसर क्या आना चाहिए था अट्ठाईस सौ, ये ऑप्शन में ही नहीं है, ये क्या है ऑप्शन में ही नहीं है, ये किसी ने ध्यान नहीं दिया इसको, ठीक है। तो इसका इसमें क्या, अब इसमें नुकसान क्या होता है, देखो चलो माने चलो हमारे बच्चे ने कर भी लिया, लेकिन दिक्कत क्या है भाई, दिक्कत ये है कि उसका टाइम तो गया, वो बार बार सोच रहा है अट्ठाईस सौ है ही नहीं, अट्ठाईस बार बार सोल्व कर रहा है, कैलकुलेशन कर रहा है, बार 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 पढ़ रहा है, तो इस पे भी नंबर मिल जाना चाहिए क्योंकि ऑप्शन में ही वो आंसर नहीं है, ऑप्शन में गायब है वो आंसर, बिल्कुल नंबर मिलेंगे इस पे। ये बार बार मैं कहता हूँ टेक्निकली क्वेश्चन गलत होता है। Greatest odd digit number with the in digit को फॉर्म करें, इसमें भी ऑप्शन नहीं है। आठ डिजिट को इनको लिखना चाहिए कि डिजिट का रिपीटेशन अलाउ है कि नहीं, भाई डिजिट का रिपीटेशन अलाउ है कि नहीं, ठीक, इन्हें वो लिखना चाहिए। तो इसका भी क्या आना चाहिए, नन ऑफ the above. अगर मैं बार बार कहता हूं इस तरह के क्वेश्चन में इनको ये लिखना चाहिए कि each digit should be use only once, her digit को केवल एक बार यूज करना है तो बिल्कुल सही हो जाएगा। लेकिन मैं अगर सारे डिजिट को एक साथ यूज कर लूंगा या जिस डिजिट को जितनी बार चाहूं उतनी बार यूज करूं तो आंसर बदल जाएगा, ठीक है। मैं भाई अब इन्होंने यहां यूज कर लिया दो बार, इनकी मर्जी चल रही है, ठीक है। इन्होंने भाई देखो समझो बात को, किसी बच्चे ने ये मान के मान के चलो आंसर मार्क कर दिया और एक बच्चे ने ये कर दिया, भाई इसमें गलती क्या है बताओ ना मुझे। अरे उसने दो बार यूज कर लिया आठ को, आठ को यूज कर सकता है तो ये भी सही हो जाएगा, उस हिसाब से ये भी सही है, ठीक है, ये भी सही है। तो बच्चा कुल मिला के कुल मिला के देखो यहाँ पे कंफ्यूज भी आ रहा है बच्चा, देखो उसने फिर उसने देखा कि उसने देखा भाई चलो ठीक है, इसकी सोच के हिसाब से जो एग्जामिनर जिसने सेट किया उसकी बुद्धि के हिसाब से उसने ये मार्क कर दिया, बट इसमें भी कोई गलती नहीं है, ऐसे तो ये भी हो जाएगा। मैं, मैं एक और लिख रहा हूँ आठ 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 सेवन सिक्स फाइव फाइव, ये भी हो जाए। तो यहाँ पे क्वेश्चन इनकम्प्लीट है, क्वेश्चन में ये आना चाहिए each digit should be used only once, कि डिजिट का रिपीटेशन अलाउ नहीं है, ये लिखना चाहिए। यहाँ पे देखिए ये क्वेश्चन ए का मान अट्ठारह है, ए का मान अट्ठारह लिख लिया, बी का मान दस है, बी का मान दस लिख लिया, सी का मान छह है, सी का मान छह लिख लिया, तो कितना आ गया भाई अट्ठारह छह एक सौ आठ, तो आंसर आना चाहिए ये, मुझे तो लगता है कि आंसर में तो यहाँ जीरो गायब हो गई, किसी भी ऑप्शन में है, तो यहाँ पे सबको नंबर मिल जाएंगे, ठीक है भाई, यहाँ पे सबको नंबर मिल जाएंगे, क्लियर, इसमें सबको नंबर मिल जाएंगे, ठीक है, क्लियर। चलिए आगे चलते हैं।
यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, सब कुछ ठीक है, बस इन्होंने हिंदी के ऑप्शन गायब कर दिया, इससे कंफ्यूजन पैदा होता है बस। इससे क्या होता है, कंफ्यूजन। माइनस चार माइनस चार, यहाँ दो दो बार लिख लिए, यहाँ पे एक बार लिख दिया, फिर बाकी कहाँ गए, तो इससे एक कंफ्यूजन पैदा होता है। यहाँ पे आ जाइए, चार संख्याओं का औसत, the average of four number is sixteen, total कितना हो गया sixty four, and the another four कितना है अस्सी, तो ये अस्सी कर दिया। Find the average of eight number, तो इसको दोनों को ऐड कर दो, आठ के आठ का एवरेज निकालना है, तो कितना हो गया भाई चार और आठ छः चौदह, आठ से डिवाइड करेंगे तो कितना आना चाहिए अट्ठारह आंसर आना चाहिए। अट्ठारह कहाँ है आंसर में, तो मतलब एक के बाद आठ लिखना भूल गया वो, ठीक, एक के बाद आठ लिखना भूल गया तो आंसर हो गया ये, ठीक है भाई। तो इस पे भी सबको नंबर मिलेंगे, ये भी आंसर बिल्कुल सबको नंबर मिलने चाहिए। ये हो गया एक नंबर, ठीक है। ओड वन, कोई बच्चा सौ मार्क कर रहा है, कोई एक सौ एक, तो मेरे हिसाब से जेन्युइन आंसर कौन सा होगा, जैसे जेन्युइन आंसर इसका ये होगा एक सौ एक, क्योंकि ओड और इवन का कॉन्सेप्ट लग रहा है, ओड और इवन, लेकिन एक कॉन्सेप्ट और भी तो लग रहा है भाई, वो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, टेन का स्क्वायर, बाकी किसी में कोई भी परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है, बाकी कोई परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है, ठीक है। ये भी एक लॉजिक सही है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, तो इस पर भी नंबर मिल जाना चाहिए, जिसने ये मार्क किया उसको मिलने चाहिए नंबर। यहाँ पे आते हैं एक बहुत ही गजब का क्वेश्चन, बहुत सारों को तो देखो नहीं पता, लेकिन इसमें भी देखो, इसमें भी नंबर मिल जाएंगे, लेकिन किसको, जिसका ये, ये भी इसका आंसर ठीक है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं, और ये तो आंसर है ही, दोनों ठीक आंसर। देखिए एक मैन की तरफ इंट्रोड्यूस करते हैं, अंकल है तो कोई वुमेन है, बहुत जो मान के चलो ये बॉय है, ठीक है, मैं बॉय को लिख रहा हूँ प्लस से, ठीक, जैसे ये हो गया, ये आ, ये मैंने लिख दिया प्लस बी, ये बॉय है। इसके मामा, इसके मामा कौन होंगे, इसके मामा कौन होंगे, इनकी मदर के ब्रदर, ये हो गया मदर के ब्रदर, ठीक, उनके भी मामा, ठीक है, उनके मामा कौन होंगे, इनके मदर के ब्रदर, तो ये आ गया, ठीक है, ये। और फिर क्या कहता है, आ, वो वुमेन कहते हैं मेरे मामा के, आ, मेरे मामा और उनके मामा और मेरे मामा एक दूसरे के भाई है, तो इनकी इस, इस लेडी के, अगर मैं इस लेडी को मान लूं, अगर ये वुमेन ये है तो इनके मामा कौन हुए, इनके मामा के भाई है, मतलब एक ये हो गया, तो ये पर आ गया, ठीक है, एक रिलेशन तो ये। अगर इस रिलेशन में बात करूं तो मदर निकलेगा, लेकिन यहाँ पे एक डाउट है, यहाँ पे एक डाउट है, देखो मैं क्लियर कर देता हूं। Let us suppose मैं स्क्वायर को मान रहा हूं मेल और सर्कल को मान रहा हूं फीमेल, ठीक है, पहले मैं क्लियर कर देता हूं, थोड़ा टाइम लूंगा मैं। स्क्वायर को मान रहा हूं मेल और सर्कल को मान रहा हूं फीमेल, ये हो गया। अब मैं यहां से स्टार्ट करता हूं, देखो वुमेन ने इंट्रोड्यूस किया अब बॉय और his uncle, मतलब बॉय let us suppose ये है, और इनके अंकल मतलब इनके मामा, मतलब इनकी मदर ये हो गई, और इनके भाई, ठीक है, जब मैं ऐसा रिलेशन लिखता हूं तो मतलब ब्रदर सिस्टर, तो ये मामा हो गए, और इनके भी मामा, तो मतलब ऊपर जाएगा एक सर्कल, इनके भी मामा, मतलब ये, ये आ गया फाइनल, ठीक है, ये। और वेट, ठीक है, वेट, यहाँ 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 और यहाँ, ठीक है, ये हो गया। और क्या, क्या बताता कि मेरे, मेरे मामा और मेरे मामा एक दूसरे के भाई है, मतलब इस लेडी के मामा, ठीक है, ये लेडी के मामा, ये लेडी के मामा कौन होंगे, मतलब वो एक दूसरे के भाई हैं, तो ऑब्वियस सी बात है वो ये होंगे, ठीक। तो एक रिलेशन तो ये बन गया। लेकिन अगर मैं इस लेडी की भी बहन की बात कर लूं, इस लेडी की भी बहन की बात कर लूं, मतलब ये, तो उनके भी सेम हो गया, उनके रिलेशन भी सेम बन गया। तो इस, इस पर्सन का ये लड़का जो है इससे क्या संबंध है, अगर इसको लेता हूं तो आंट आ जाएगा, ठीक है, इसको लेता हूं तो आंट आएगा बिल्कुल, ठीक है, मौसी आ गया, क्लियर, बिल्कुल सही है। लेकिन अगर इस लेडी को लेता हूं मैं तो ये क्या आ जाएगा, मदर आंसर आ जाएगा, ठीक, मदर आंसर है, बिल्कुल दोनों आंसर बिल्कुल करेक्ट हैं, ठीक है। तो यहाँ पे यहाँ पे नंबर मिलेंगे, यहाँ पे नंबर मिलेंगे जिसने मौसी और मदर दोनों लगाए हैं, ठीक है भाई, यहाँ पे भी एक नंबर आपका हो गया। यहाँ पे क्वेश्चन फिर से गलत है। अराउंड, अराउंड में क्या किया इसने भाई, देखो आर अराउंड को क्या लिखा ना, आर ए लिख लिया और O U N D same लिख दिया, ओ यू एन डी, लेकिन ग्राउंड में ये सब करना भूल गया ये, जैसे ही मैदान में आया तो सब भूल गया, सब, सब बातें चली गई इसमें। आर जी लिखना था, आर जी और ओ यू एन डी लिखना था, ठीक है, आर जी लिखना था, ओ यू एन डी, लेकिन आर जी इसने क्या किया, आर जी यहां तो लिखा लेकिन ये यहां पे चेंज कर गया, ठीक है, यहाँ पे चेंज कर गया ये, ठीक। तो इसमें कोई भी ऑप्शन सही नहीं है, तो इसके इस पे भी नंबर सबको मिल जाएंगे, पूरे ऑप्शन गलत है इसमें, ठीक है, पूरे ऑप्शन गलत है। आ, सारा मैंने आपको दे दिया, कितने नंबर बढ़ जाएंगे, एक, अब मैं टोटल कर देता हूं, एक नंबर तो यहां से निकल के आ गया भाई, एक, ठीक, चेक करते हैं कॉपी, दो, आ, तीन, चार, इस पे कोई दिक्कत नहीं है, पांच, छह, सात, आउट ऑफ सिलेबस लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, सात, हम्म, डाइसी है, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट नहीं जोड़ रहा हूं मैं, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है, नहीं जोड़ रहा हूं मैं, इसको मानना है मंगोल के साथ, ठीक है, ये आठ, आठ नंबर तो मेरे हिसाब से कंफर्म है, तो दस नंबर का आप फर्क मान के चलिए, दस नंबर का भी प्लस माइनस का फर्क चल रहा हुआ है, बस आपको देखना है कि आपको वो RMS किस हिसाब से करता है, ये किस हिसाब से। मेरे आकलन में आठ दस नंबर का भी फर्क चल रहा है, ठीक, बशर्ते आपको ये देखना होगा कि वो आपके नंबर आपने उस हिसाब से जोड़ लिए नहीं जोड़ लिए, तो वो उसको मिलेंगे जिसमें इनके अलावा आपने चेक किया है, ठीक है भाई। अभी sainik school, यूपी sainik school का पेपर राउंड द कॉर्नर है, बिल्कुल समय डिले मत करो, बोनस वगैरह सब चीज़ें चलती रहेंगी, लेकिन तैयारी सबसे खास है। जो बच्चा तैयार है उसको इनकी कोई आवश्यकता नहीं पड़ती, जिस बच्चे की तैयारी कम है। आपको rastriya military school, sainik school, इनके सैंपल पेपर, सैंपल पेपर RMS के हमारे मंगवाए थे बच्चों ने, बहुत फायदा मिला। अब sainik school के सैंपल पेपर बुक कर लीजिए, ये सबसे बेस्ट है।
हमारी स्टडी किट है, आप इसको अवेल कर सकते हैं। लाइव क्लास में हम नहीं कहते कि हम नंबर वन है, लेकिन कंपेरेटिवली हम बेस्ट है। जितनी भी अकेडमी है हमारी लाइव क्लास की सबसे बेस्ट है। हमारा स्टडी मटीरियल, ऑनलाइन मटीरियल सबसे बेस्ट है, आप चेक कर सकते हैं। वहीं बात करूं मैं हॉस्टल अकेडमी की, नब्बे परसेंट से ज़्यादा रिजल्ट है हमारा। इस बार की अगर मैं बात करूं, फाइनल टैली निकल के आ रही है, जो हमारे कक्षा छः की बात करूं, सोलह बच्चे फाइनल बीस में से सेलेक्ट कर रहे हैं, ये हमारा टैली निकल के आ रहा है अभी। सोलह बच्चे बीस में से फाइनली सेलेक्ट हो रहे हैं RMS में, जिसमें पांच डिफेंस कोटा के हैं, पांच के पांच, पांच ही बच्चे थे हमारे पास डिफेंस कोटा में, पांच के पांच सेलेक्ट है। और, और इसके अलावा में ग्यारह बच्चे सिविलियन सेलेक्ट है। सिविलियन, सिविलियन में जहां एक भी सिलेक्शन हो जाए बहुत बड़ी बात है। हालांकि मैं रिजल्ट के साथ लेके आऊंगा, पेरेंट्स की फीडबैक के साथ लेके आऊंगा, वो वीडियो भी लेके आऊंगा जो जो बच्चे सेलेक्ट हुए हैं। हमने पहले डिक्लेयर कर भी दिया है और ऐसा करने वाली पहली अकेडमी है। आप अक्सर देखेंगे क्या होता है, आप किसी भी उसमें जाएंगे, फाइनल रिजल्ट आने के बाद एकदम से नंबर देंगे दो सौ प्लस सिलेक्शन। अरे दो सौ प्लस अभी आपके पास है ना वो भाई, रिजल्ट के बाद देंगे, अभी भी तो दो सौ प्लस आपके हैं, आप उनमें कर दो ना, अभी कितने हैं, अभी उनको बोर्ड पे ले आओ बस, अभी उनकी एक वीडियो कर दो, लाइव कर दो, बाद में टैली हो जाएंगे, ठीक है। होता क्या है, अभी कुछ सिलेक्शन नहीं होना, बाद में क्या होगा, इधर उधर से आए दाएं बाएं से इकट्ठे कर लिए, किसी का कॉल लेटर ले लिया, किसी का कोई अभी अपना अपनी तरफ जोड़ लिया, ये भी अपनी तरफ जोड़ लिया। जब आपके सिलेक्शन है अभी और आपके शोर है, आपकी अकेडमी से पढ़े हैं, बाद में भी तो आप डालते हो, बाद में भी तो बच्चे की सारी चीजें ओपन करते हो कि ये रहा ये रहा, बाद में भी तो दिखा, अभी दिखा दो ना उसको, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। आपने दो सौ दिखाए तो एक सौ साठ तो हो ही जाएंगे ना सेलेक्ट। भाई आप दो सौ कह रहे हो, चलो दस बीस परसेंट चालीस परसेंट का झूठ भी मान लो। अगर कोई अकेडमी कह रही है मेरे सौ सिलेक्शन हो गए, ठीक है, मैं मानता हूं कि वो अकेडमी बीस परसेंट झूठी है, तो अस्सी हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। पेरेंट्स को इससे संतुष्टि है। देखिए दिक्कत ही है, वो कहती सौ है लेकिन करती दो है, ठीक। या एक दूसरा बात है, अकेडमी के पास बच्चे है पांच हजार, अरे पांच हजार में से आपने पचास सिलेक्शन दे दिए, क्या कर लिया भाई आपने, उनचास सौ पचास बच्चे फेल करा दिए, उनचास सौ पचास। आप सबसे बड़ी फेलियर अकेडमी है, सबसे बड़ा सत्यानाश कर दिया आपने, उनचास सौ बच्चों के सत्यानाश कर दिया, मतलब फेलियर के बादशाह हैं आप। तो आपको इस तरह की जालसाज अकेडमी से सावधान होना, होना होगा। हमारी अकेडमी की खास बात है इस बार की, हमारे देखो हम सौ बच्चे लेंगे बस, कारण यही है क्योंकि भाई हम फिर नहीं तो फिर हम भी झूठे हो जाएंगे, हमने ज्यादा बच्चे लिए तो हम सिलेक्शन नहीं दे पाएंगे, सिलेक्शन रेशो गिर जाएगा, वही बात है। तो इसलिए हम सौ ही बच्चे ले रहे हैं, सो that शांति से बच्चों की पढ़ाई हो, अच्छे से सिलेक्शन हो, पेरेंट्स को वो रिजल्ट मिले जिसकी वो उम्मीद करते हैं, ठीक है भाई। चलिए तो यहाँ से आप बोनस मार्क्स अपने चेक कर लीजिए और उसी हिसाब से आप आगे बढ़ते चलिए, देखते हैं आगे क्या रहेगा। इंटरव्यू क्लासेस हमारे यहाँ चलेगी, अगर कोई कमी रह जाती है आपके रिटर्न में तो इंटरव्यू से आप उसको भरपाई कर सकते हैं, वहां पे भी अच्छा स्कोर करके बच्चे सिलेक्शन ले सकते हैं। चलिए भाई मैं अपने सेशन को एंड करता हूँ। Thank you, all the best.